हेलो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको binary search का program C language में लिखके बताने जा रहा हूँ last video मैंने बताया था कि second largest element और smallest element और array भी कैसे पता किया रहता है तो यह code second largest and smallest number को तो सबसे पहले इसको हम direct करने जा रहे तो यहां पर binary search के लिए सबसे पहले मुझे integer variable जाए int i,abc उसके बाद n फिर fn और फिर a double r इसको साइजम 25 देने जा रहे और फिर printer function रिखते है तो यहां पर enter the number फिर यहां पर scanner function रिखने जा रहे यहां पर %d और m %n फिर यहां पर printer function रिखते है यहां पर message field करेंगे यहां पर फिर यहां पर यहां पर यहां पर और यहां पर लिखने जा रहे और आई का वैले यहां पर जिरो से start होगा condition है i less than n i plus plus फिर यहां पे scanner function और यहां पे %d और ampersand a double r of i तिर यहां पे filter function फिर से लिखे यहां पे double code के अंदर message print को रहेंगे enter the number to search और यहां पे scanner function लिखने जा रहें scanner function %d और यहां पे ampersand fm और यहां पे a का value 0 होगा और c का value होगा c equal to n minus 1 और यहां पे b equal to a plus c divided by 2 फिर यहां पे while लोग लिखने जा रहें ह्धिश वाय ओन और यहां पे on पेख़् हैं लिख खिंग पेख्ड हैं अजग मौट f n greater than a double r of b तो यह अंदर जाएगा और यहाँ पर a equal to b plus 1 अगर यह condition सही नहीं रहाँ तो l spot में जाएगा और यहाँ पर c equal to b minus 1 और यहाँ पर b equal to a plus c by 2 और यहाँ पर बाई लूप से बाहर निकरने के बाँ if f n double equal to a double r of b और यहाँ पर printer function रिखने जा रहा है printer यहाँ पर पर्सेंट थे पांद पांद पर्सेंट ध पोजी संसंट बाई यहां पे print करेंगे, यह print का वादर, और यहां पे B plus 1, और यहां पे L spot में जाएंगे, L से A greater than Z, यहां पे कर्देब्रा से लिए कोई जाएंगे, यहां पेंगे, पेंटर, not found, percent is not percent in the list. यहां पे, और से लास हैं, और सके बाद यहां पे app हैं, तो यह है code binary search का, अब मैं इस प्रोग्राम को execute करके देखने जा रहा हूं कि प्रोग्राम सही से work कर रहा है कि नहीं तो यहाँ पर error है for i equal to 0 i less than m i plus plus और यहाँ पर जाड़ी फिर से execute करते है तो अब कोई error नहीं है एहाँ पर अंड़र नहीं पर je यह 4 और यह 3 7 तो अब मैं यहाँ पर 79 कोई भी नमबर का सर्च कर सकते हैं यहाँ पर हम इंटर कर रहे हैं 79 79 सर्च करने के लिए तो यह देखें 79 फांट एक पोजिशन 5 तो यह 1,2,3,4,5 तो सही आटपुट आरे हैं चलिए इस पार हम इंटर करते हैं नमबर 6 तो 6 इंटर करने वाद आपकोस 6 इंटर करने वाद आपकोस 6 इंटर करने पड़ेगा 4 तो 7 उसके बाद 8,2,3,4,6,7 तो इस पार हम सर्च कर रहे है 8 तो 8 3 पोजिशन पर 8 सर्च कर रहे है यहां देखे है 8 फोजिशन पर रहे है यहां पर एक्सेट कर रहे हैं यहां पर हम इस बाद इस बाद इंटर कर रहे हैं यहां पे 5 sorted element, इंटर करना है 5, उसके आफ 7, उसके बाफ 12, 15, और यहां पे 18, आचा 19 कोई दिकर नहीं, यहां पे दिखिए हम ऐसा number इंटर करने जा रहे हैं, जो इसमें नहीं है, तो 18 नहीं पर है यहां, यहां पे 18 इंटर के, यहां पे output है, not found, 18 is not present interest, तो सही output है, यहां पे दिखना है, found, यहां पे दिखना है, found, यहां पर फिर से execute करके देखते है, इस पर मैंने, इंटर के आफ नमबर 3, तो इस पर हैं, यहां पे 77, 88, और हम सर्च कर रहे है, 99, तो यह दिखिए, 9, 99 is not present in the list, तो यह code binary search का, अब मैं इस प्रोग्राम का ट्राइण कर गए आपको दिखाने जा रहा हूं, तो यह code, तो इस code को अगर debug कीज़ेगा, तो हज़े पहले करन्टो, main function के पहुंच जाएगा, और इसके बाद ही अंदर आएग, तो यहाँ पर मैंने integer variable है, अपहला है n, उसके बाद fn, और यहाँ आपके, है a, b, c, और यहाँ पर integer variable है, i, और इसके बाद 8 double r, तो 8 double r, जोकि error tap का है, तो मैंने size 25 ते है, तो यहाँ पर जाएगा 25 element of element डाल सकते, जादा चाहिए तो फिर यहाँ पर size बढ़ाना पड़ेगा, उसके printer function है, तो यहाँ पर enter the number, यह output screen पर display होगा, और scanner function है, जो कुछ में इंटर करेंगे, वो in receive करेग %d क्योंकि end क्या है, it is attack का है, उसके बाद यहाँ पर enter function है, यह %d n के लिए है, तो यहाँ पर, मैंने n का value 5 enter किया, तो enter 5 sorted number, यह output screen पर display होगा, उसके बाद फौर, i का value start over 0 से, जिक करेंगा 0 less than n का value 5 conditions है, इस का बाद फंक्सन है, तो यह receive करेगा a double r, 0 position पर value, तो यह a double r है तो यह इसका 0 position है, यहाँ पर यह 1, यहाँ पर 2, यहाँ पर 3, यहाँ पर 4, तो 0 position हम यहाँ पर enter करने है, और 4, उसके बाद यहाँ पर i का value increase होगा, तो i का value 1 चे करेंगा, रवा फाशील दर्ड जो खो जो कंडिसन थो जलते है इस बार अफभा और वन पॉएज पर नैयाय अमन आउनमेट इंतर सेरें तो यहां पर 11 enter किया, तो आई का वहल यहां पर 3, चेक्कर गहाँ रिए पर 3 पॉसिए, यहां पर 4 जो फोर होगा, चेक्कर गहाँ पर 4 लेस तेन 5 जो उपर यहां पर 4 जो फोर होगा, तो यहां पर इंटर करना पर एगा एड़ गा फॉर्पशिशन पर नहीं तो यहां पर मैंने 21 इंटर किया फॉर्पशिशन पर उसके आई का वैले जब 5 होगा जिक करेंगे लिदेगा 5 यहींद साहिन है इंटर कुल्ट यहां पर इंटर फंसन तो यह ओड्पट दि अब इस प्रविया अंटर नुम्र तर्च और स्कानि फंच जो कुछ भी इंटर करें है वो fn रिसीब करेंगा यहां पर उम सच करें 11 तो इस प्रविया है इंटर किया यहां पर a कर वालुव जेलो दीड आउटीडल न-1 तो n का वालु क्या है 5, 5-1, c का वालु होगा 4 और यहां पर b इकल टो a plus c बाई 2 तो a का वालु क्या है 0 और c का वालु 4, 4 बाई 2 यहां पर b का वालु होजाएगा 2 उसका यहां पर while loop fn not equal to a double और b तो b का वालु 2 है, so fn का वालु क्या है 11, enter किया है और यहां पर not equal to a double और b का वालु क्या 2 तो a double और 2 पर संट पर वी क्या 11 है 11 equal to 11, यह condition यहां पर false होगा है और यहां पर and a greater, a less than equal to c तो a का वालु क्या 0 और less than equal to 4 तो यह condition सही है, यहां false and true अगर and operator यूज करते हैं, तो कोई भी अगर value false होता है तो overall false, तो यहां पर false होगया तो यहां पर control यहां पर आगा यहां पर if fn double equal to a double r b fn का वालु क्या है 11 है और a double r b, b का वालु क्या है 2 तो a double r two position पर भी 11 है 11 equal to 11 जो ही condition सही है तो control यहां पर जागा printer function %d तो यह %d fn के लिए है और यह %d b plus 1 के लिए है तो यहां पर fn का value क्या 11 तो 11 found at position और two plus one three तो three position पर यह found होगा और इसके बाद यहां पर if conditions रहे है तो as part में नहीं जाएगा और इसके बाद main function से बाहर हो जाएगा तो यहां पर मैंने 11 सर्च किया तो direct यहां पर while look के अंदर नहीं गया और इस पर हम यहां पर search करते है यहां पर 14 चलिए 14 सर्च करते है तो fn का value मैंने search किया, enter किया 14 ठीक है और यहां पर तो कोई changes नहीं होगा तो यहां पर चेक करेंगा 14 not equal to a double or b a double or two plus one तो यह condition true है यह condition true and operator a rest then equal to c a का value है zero c का value है 4 ちょ यह condition भी रिये तो यह अंदर जाएगा यहां पर if fn A double or b So fn का value है 14 greater than a double or b a double or b my value का value है 2 तो यह condition रिये तो यह अंदर जाएगा तो आपर a equal to b plus 1 a का value है 0 2 plus one 3 3 और 3 value जाएगा A में, यहाँ पर A का value 3 हो जाएगा, तो यहाँ पर if condition सही है, तो else part में नहीं जाएगा, ठीक है, यह else part है, और यहाँ पर, फिर यहाँ पर B का टो, A plus C by 2, तो A का value का 3, और C का value का है, 4, 3 plus 4, यहाँ पर 7 हो जाएगा, 10 by 2, value हो जाएगा 3, तो b का value इस्टा 3 हो जाएगा, और फिर से ओपर जाएगा, तो यहाँ पर fn, not equal to a, और b, तो fn का value क्या है 14, और b का value क्या है 3, तो a, और 3 परेशन भी क्या है 14, 14, not equal to 14, तो यह condition false है, और and operator यहाँ पर हम योज कर रहा है, और यहाँ पर a less than equal to c, 3 का value 3 है, और c का value 4 है, तो यह condition true, यहाँ पर false and true, and operator है, तो value क्या हो, false हो, तो यह false है, तो यह अंदर ना जाएगा control यहाँ पर आएगा, तो if fn double equal to a double or b, तो fn का value मैंने 14 इंटर क्या, और a double or b, तो b का value 3 है, तो a double or 3 परेशन भी क्या है, 14 है, तो 14 equal to 14, condition सही है, तो यहाँ प्रिंट करेगा, 14 point and position, b plus 1, 3 plus 1, 4, तो output आएगा, 14 point and position, 4, और उसके बाद if condition से, यहाँ से auto जाएगा, और उसके बाद mean function से भी auto जाएगा, तो यहाँ पर मैंने 2 और सर्च किया, 11 और 14, चलिए एक बार सर्च करते हैं 7 को, तो यहाँ पर मैंने 7, इंटर किया, fn में, तो यह value यहाँ पर a का value 0 हो रहा हुँ, ठीक है, c का value n-1, 5-1, और 4, और b का value, और 2, ठीक है, अब यहाँ पर control हाएगा, तो यहाँ पर मैंने enter किया है, fn का value 7, और यहाँ पर a का value 0 हो रहा है, एक बार 2, पर 11, तो यह condition सही नहीं, as में जाएगा, यहाँ पर c का value b-1, तो यहाँ पर 2-1, c में हो जाएगा, 1, तो यहाँ पर b इकल to a plus c by 2, तो 0 plus 1 by 2, तो b का value यहाँ पर 0 हो जाएगा, उसका बार जाए condition check करेगा, fn not equal to a to a और b, तो FN का वालु मैंने इंटर किया है 7 और यहांपे A double or B, B का वालु किया है 0 So A double or 0 % परेसिक भी है 4 So 7 or equal to 4 condition जो किसा ही है और यहांपे A value किया है 0 B का वालु किया है वो भी 0 है So, 0 equal to 0 जो किसा है तो यह अंदर जाएगा FN greater than A double or B fn का value 7 है और a और b का value 0 है तो 8 बाद 0 पर इसे न 4 है तो 7 के लिटे दें 4, condition जोगी सही है तो a equal to b plus 1 तो यहाँ पर b plus 1 और 0 plus 1, a का value यहाँ पर 1 हो जाएगा और यहाँ पर if condition सही है तो as what में नहीं जाएगा तो यहाँ पर b equal to a plus c by 2 तो a का value 1 है, c का value क्या 1 है, 1 plus 1, 2, 2 by 2, b का value क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा तो यहाँ पर b का value 1 हो गया और उपर जाएके शिक करें condition fn not equal to 8 बाद और b fn का value क्या 7 है और 8 बाद और b का value क्या है 1 तो a का value क्या है 7 है तो 7 not equal to 7 जोगी condition सही नहीं पाल्स है और a less than equal to b तो a का value क्या है 1 और b का value क्या है 1, 1 equal to 1, sorry a का value 1 है और यहाँ पर 6, c का value 1 है, 1 equal to 1 जोगी condition तरी है यहाँ पर and operator है, तो false and true, and operator में overall value क्या है और false and तो false and, यहाँ पर क्या है तो यहाँ पर करेंट रहाएगा, if fn double equal to a double r b तो fn का value यहाँ पर क्या है, और 7 है, a2 और b, so a2 और b, b का value क्या है, 1 तो 1 पर क्या है, 7, 7 equal to 7, जोगी condition सही है, तो प्रिट करेंगा, percent और d, तो यह fn के लिए, यहाँ पर, और 7 pounded position, b plus 1, 1 plus 1, 2, तो output है और 7 pounded position, 2, और इसके बाद यहाँ से, main function सही बाहर चला जाएगा, तो मैंने सर्च किया, 7, 11, और 14, और next time, आप इंटर करें, fn का value 4 और 21, और same dryand method और कीजिए, तो आपको definitely output सही मिलेगा, तो यह dryand method, binary search का, तो मैं ऐसा करता हूँ, यह program आपको समझ में आगिया होगा, यह कैसे work करता है, और यह step भी, तो आज की video में इतना ही, मिलते है new topic के साथ new video में, thank you.